देखो अब हमारा जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी का जो पूरा पोर्शन है, है ना, वो हम शुरू कर रहे हैं। और उसमें से हमने सेल पढ़ चुके हैं, सेल डिवीज़न पढ़ चुका है, है ना। उसके बाद में उसमें हमारे जो इंस्टीट्यूट आएंगे, मतलब कि जैसे इसरो है, है ना, फिर आपका जो भी नेशनल इंस्टीट्यूट है जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी में काम करते हैं, वो भी हम पढ़ेंगे उसके अंदर, ठीक। उसके बाद में आपकी जो डाइजेस्टिव सिस्टम से लेकर के दो तीन इंपॉर्टेंट सिस्टम जो है बॉडी के अंदर, है ना। किसी के पास सिलेबस है? सिलेबस है? अपनी पढ़ाई हमेशा हमको सिलेबस के अकॉर्डिंग ही करनी है, है ना। सिलेबस है क्या किसी के पास, बताओ जरा मुझे। नहीं, मोबाइल में नहीं चाहिए, हार्ड कॉपी है किसी के पास? वहाँ से उठा लाओ, बाहर से जाओ। हाँ तुम चले जाओ बाहर से, बेंच पे रखा हुआ मैडम से ले आओ। तो देखो जब भी हमको पढ़ाई करनी है किससे करनी है, सिलेबस सामने रख के करनी है। आपको सिलेबस से बाहर कुछ नहीं पढ़ना है, है ना। चीज़ें बहुत सारी है, आप सिलेबस के अकॉर्डिंग चलते चलो और आपका जो काम है वो एक एक करके पॉइंट वाइज पॉइंट जो है उसको निपटाते चलो। अब अभी हम साइंस एंड टेक्नोलॉजी शुरू करेंगे तो उसमें हमने फूड प्रोसेसिंग कर लिया है, है ना, मेथड्स ऑफ एग्रीकल्चर्स कर लिए हैं, उसमें हमने टिश्यू जो है थोड़ा सा पढ़ लिया है, सेल पढ़ ली है, सेल डिवीज़न पढ़ लिया है, है ना, ब्लड के बारे में हमने पढ़ लिया है। तो देखो ये जो आपका सिलेबस है इसमें हमारा <clears throat> देखो ये रहा आपका साइंस एंड टेक्नोलॉजी, ठीक है। तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी जो है हमारा, अब ये वाला पोर्शन हम शुरू करेंगे, है ना। इसमें हम क्या पढ़ने वाले हैं आज, इसमें हम पढ़ने वाले हैं न्यूट्रिशन, फूड एंड न्यूट्रिएंट्स, मतलब कि पोषण, आहार और पोषक तत्व, है ना, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो ये अभी हमारा पूरा खत्म होगा, उसके बाद में फिर हम इसी में से कोई दूसरी चीज़ पढ़ना शुरू करेंगे। इसके बाद आपके important Indian scientific research institute, है ना, जिसमें आपका इसरो वगैरह आएगा, वो भी पढ़ेंगे। बेसिक प्रिंसिपल ऑफ साइंस, इसमें तो बहुत सारी चीज़ें हैं, है ना। ह्यूमन बॉडी है, एग्रीकल्चर टेक्निक हमारी हो चुकी है, फिर हेल्थ पॉलिसी प्रोग्राम्स, है ना, ये सारी चीज़ें हम इसके अंदर पढ़ेंगे। तो आज का जो हमारा TOPIC है वो क्या है, न्यूट्रिशन। चलो तो उसको शुरू करते हैं हम। इसका मतलब क्या है? नहीं, पोषक तत्व मतलब न्यूट्रिएंट्स होता है, इसका मतलब है पोषण। क्या मतलब है इसका? पोषण, ठीक है। सबसे पहले तो इसकी डेफिनेशन के बारे में हम बात करें कि न्यूट्रिशन होता क्या है। न्यूट्रिशन का मतलब कि पोषण, पोषण का मतलब पोषण क्या है, पोषण डेफिनेशन क्या है कि कोई भी चीज़ हम जब खाते हैं, है ना, तो जब उसको हम खाते हैं तो उससे हमको क्या मिलती है, एनर्जी। तो वो एनर्जी निकालने का जो पूरा प्रोसेस है हमारा, है ना, या जो एनर्जी या जो विटामिन्स या जो प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट हमने निकाले हैं उसके अंदर से, हमारे भोजन के अंदर से, उसी प्रक्रिया को या उसी प्रोसेस को हम क्या कहेंगे, पोषण कहेंगे या न्यूट्रिशन कहेंगे, ठीक है। अब देखो इसमें हम पहले इसमें दो तीन चीज़ें देखते हैं। पहले तो इसका मीनिंग क्या होगा, है ना, सबसे पहली बात इसका मीनिंग क्या होगा। दूसरी बात इसकी ज़रूरत क्या है, है ना, इसका नीड क्या है, और तीसरा इसकी कुछ कंडीशंस हैं।
इसकी कुछ कंडीशन है, मतलब कि कुछ अवस्थाएं, ठीक है। तो पहला तो हो गया मीनिंग, मतलब कि इसका अर्थ क्या है, अर्थ मैंने आपको बताया, ठीक है। क्या करते हैं इसके अंदर हम, <clears throat> टू गेन एनर्जी, है ना, to gain energy from food, short में हम इसको ऐसा बोल सकते हैं, मतलब कि भोजन के या भोजन से ऊर्जा प्राप्त करना, ऊर्जा प्राप्त करना, इसको हम क्या कहेंगे, इसको कहेंगे हम पोषण, ठीक है। अब पोषण देखो अलग-अलग प्रकार का होता है और अलग-अलग जंतुओं में अलग-अलग होता है, वो सारी चीज़ें हम इसमें देखेंगे। फिलहाल इसके मीनिंग की बात करूं तो भोजन से ऊर्जा प्राप्त करना। अब देखो भोजन हम करते हैं, खाने में हम क्या खाते हैं, <clears throat> खाने में हम कार्बोहाइड्रेट से लेकर से प्रोटीन सब सारी चीज़ें खाते हैं, है ना। उन सभी से अलग-अलग आपको अलग-अलग टाइप का न्यूट्रिएंट मिलता है, मतलब कि प्रोटीन से कुछ अलग चीज़ होगी बॉडी के अंदर, कार्बोहाइड्रेट से कुछ अलग होगा और फैट से कुछ अलग होगा, और विटामिन्स वगैरह जो है वो आपकी इम्यूनिटी डेवलप करने में काम आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर भोजन से इन सब चीज़ों को निकालने की जो प्रक्रिया है उसी को हमने क्या कह दिया है, उसी को हमने कह दिया है पोषण, या उसी को हमने कह दिया NUTRITION. अब इसमें क्या-क्या चीज़ें मिलेंगी हमको, अ, सबसे पहले आपको कार्बोहाइड्रेट्स मिल सकते हैं, है ना, कार्ब्स, कार्बोहाइड्रेट। दूसरा हमें प्रोटीन मिलेगा इसके अंदर से, ठीक। तीसरा हमें फैट मिलेगा और चौथा मिलेगा हमें विटामिन, ठीक है भाई। तो देखो <clears throat> कार्बोहाइड्रेट का काम क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट का काम क्या होता है भाई, अच्छा हिंदी वाले समझ रहे हैं ना भाई, इतना इतना तो समझ जाओगे ना। कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट और विटामिन। ये कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट, ये जो तीन चीजें हैं ये क्या है, हमारे मैक्रो मॉलिक्यूल्स होते हैं। कौन से मॉलिक्यूल होते हैं, मैक्रो। मैक्रो का मतलब इनकी बहुत ज़्यादा मात्रा में हमको ज़रूरत होती है, ठीक है। कुछ होते हैं माइक्रो और कुछ होते हैं मैक्रो, मतलब हिंदी में इनको वृहद अणु कहते हैं। कौन से अणु कहते हैं, वृहद। वृहद का मतलब ये अणु साइज में भी बड़े होते हैं और इनका अमाउंट भी बॉडी को क्या लगता है, ज़्यादा लगता है, ठीक है। जैसे कि मान लो कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट का काम क्या है, एनर्जी देना। क्या देना, एनर्जी। दिन भर हमें काम करने के लिए, है ना, जो भी काम हम कर रहे हैं, बोल रहे हैं, है ना, उठ रहे हैं, बैठ रहे हैं, खेल रहे हैं, कोई भी दूसरा काम कर रहे हैं, उन सबके लिए जो एनर्जी, और इवन हमारी बॉडी के, अ, इंटरनल जो एनर्जी, जैसे कि हार्ट कंटिन्यूअसली क्या हो रहा है, बीट कर रहा है, धड़क रहा है, है ना, पंप कर रहा है ब्लड को, उसके बाद में ब्लड सर्कुलेशन हो रहा है बॉडी में, सांस चल रही है, है ना, हमारी बॉडी के अंदर जो है, अ, ऑक्सीजन जो है, अ, ट्रांसपोर्ट हो रही है, अंदर की जितनी भी क्रियाएं हैं वो तो सब चल रही हैं, चाहे हम सो रहे हो, चाहे कुछ काम करें या ना करें, तो उन सब के लिए भी तो क्या चाहिए, एनर्जी। आपने देखा होगा ना कि कभी-कभी हम अगर दिन भर सिटिंग का काम भी करें, है ना, जैसे हम पढ़ाई कर रहे हैं तो इसमें कोई फिजिकल वर्क तो है नहीं, पर फिर भी हमें भूख तो लगती है, भूख तो लगेगी ना, तो वो खाना, वो एनर्जी कहाँ जा रही है, वो सब अंदरूनी जो क्रियाएं हमारी इंटरनल जो आपकी जितनी भी प्रोसेस है उन सबको चलाने के लिए जा रही है, ठीक है। तो वहां से जो एनर्जी है वो सबका एनर्जी कौन देता है आपको, कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट आपको कहाँ कहाँ से मिलेगा भाई, गेहूं से, ठीक है, चावल से, आलू से, ठीक है, उसके अलावा आपको मक्का से, तो जितने भी अनाज एक तरीके से हम कह सकते हैं उन सभी से आपको क्या मिलेगा, कार्बोहाइड्रेट मिलेगा। हम रोटी खाते हैं, चावल खाते हैं, है ना, चावल में आपका ब्राउन राइस और आपका वाइट राइस दोनों हो सकते हैं, ठीक। अब कार्बोहाइड्रेट का काम है एनर्जी प्रोवाइड करना, है ना। अब एनर्जी में क्या होता है कि देखो, ऐसा नहीं है कि प्रोटीन से एनर्जी नहीं मिलेगी, फैट से एनर्जी नहीं मिलेगी, इनसे भी मिलेगी, पर इनका जो टाइप है एनर्जी का वो अलग है और इनका जो टाइप है एनर्जी का अलग है। ये ये जो कार्बोहाइड्रेट्स है ये जितना सिंपल होगा, मतलब कार्बोहाइड्रेट अभी आगे मैं आपको पढ़ाऊंगा, उसमें मोनोसेकेराइड्स होते हैं, डाइसेकेराइड्स होते हैं, है ना, ट्राइसेकेराइड्स होते हैं। तो वो कार्बोहाइड्रेट जितना सिंपल है उससे उतनी आसानी से क्या मिल जाएगी आपको, एनर्जी, है ना। मतलब कि जैसे अगर हमने चावल खाए तो चावल जैसे ही आप खाते हो तो थोड़ी देर के बाद फिर आपको भूख लगने लगेगी, क्योंकि वो इजीली डाइजेस्ट हो रहा है। दूसरा, उससे एनर्जी जल्दी से बॉडी निकाल लेती है। पर उसकी बजाय अगर आपने रोटी खाई तो क्या होगा, आपको थोड़ा सा वो देर से उससे एनर्जी मिलती है, है ना, और एनर्जी का अमाउंट भी चावल की तुलना में क्या होगा, ज़्यादा होगा। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि कार्बोहाइड्रेट जितना सिंपल है, जैसे चावल के अंदर जो कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है वो बेसिक कार्बोहाइड्रेट होता है, है ना, और गेहूं के अंदर थोड़ा सा उससे कॉम्प्लेक्स होता है। इस तरीके से अलग अलग कंपाउंड में अलग अलग कार्बोहाइड्रेट होता है। तो कार्बोहाइड्रेट का काम है एनर्जी देना, ठीक। प्रोटीन का काम क्या है भाई, बताओ जरा।
सर कोशिका की वो ले मरम्मत।
बिल्डिंग मटेरियल है ये ये क्या है, बिल्डिंग मटेरियल। बिल्डिंग मटेरियल मतलब बिल्टअप करता है ये। क्या क्या क्या, क्या बनाता है हमारे शरीर के अंदर, नई नई सेल्स रोज बनती है, है ना, कोशिकाएं बनाएगा।
कोशिका।
दूसरा, मसल्स की ग्रो, मसल्स को ग्रो करने में मदद करेगा, मतलब इसके बिना आप मसल्स नहीं बना सकते हो, है ना। जैसे कि जिम में एक्सरसाइज वगैरह जो करते हैं वो लोग जनरली प्रोटीन ज़्यादा लेते हैं। बच्चों को प्रोटीन ज़्यादा देना चाहिए, क्यों? क्योंकि उनका ग्रोथ होता है। भाई आपकी हाइट बढ़ रही है तो क्या हो रहा है, उसमें नई कोशिकाएं बन रही है, हड्डी से लेकर के मांसपेशियां सबका आकार भी बढ़ रहा है और साइज भी बढ़ रहा है। तो उसके लिए क्या जरूरी है हमको, प्रोटीन, है ना। तो प्रोटीन से भी एनर्जी मिलती है, पर उसका मेन फंक्शन क्या है, बिल्डिंग का काम करना, मतलब कि चीज़ों को बनाना। कोशिका अगर टूट फूट गई है उसकी मरम्मत करना, है ना, रिपेयर करना, नई कोशिका को बनाना। आ, शरीर के अंदर होने वाली किसी भी प्रकार का कोई भी डैमेज अगर होता है तो उसमें प्रोटीन का क्या होता है, इंपॉर्टेंट रोल होता है, ठीक। अब प्रोटीन की हमको कितनी मात्रा चाहिए, देखो कार्बोहाइड्रेट की आपको कितनी मात्रा चाहिए, कार्बोहाइड्रेट जो है आपको ढाई हज़ार से लेकर के तीन हज़ार कैलोरी तक आपको एक दिन में लेना चाहिए। अब ये अलग-अलग कामों के लिए अलग-अलग होती है, वो अभी चार्ट भी मैं आपको बना के बताऊंगा, है ना। फिलहाल अगर मैं एवरेज मानूं तो कितनी है, ढाई हज़ार से तीन हज़ार कैलोरी आपको जो है रोज चाहिए। प्रोटीन की अगर मैं बात करूं तो जितना आपका वेट होता है उतना ही आपको क्या लेना है दिन भर में, प्रोटीन लेना है। जैसे मान लो मेरा वजन अगर 50 किलो है तो मुझे 50 ग्राम प्रोटीन रोज चाहिए, ठीक है। अगर आपका वजन 70 किलो है तो आपको 70 ग्राम प्रोटीन, है ना, किलोग्राम नहीं चाहिए, ग्राम चाहिए, तो 70 ग्राम आपको प्रोटीन चाहिए। और अगर आप कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट्स करते हो, जैसे कि पहलवान लोग हैं, बॉडी बिल्डिंग कर रहे हैं, तो उनको फिर ज़्यादा प्रोटीन लगेगा, वो तो 200-200 ग्राम प्रोटीन लेते हैं, फिर वो प्रोटीन के लिए अलग से पाउडर वगैरह जो भी उनको यूज़ करना होता है वो करते हैं, है ना। चलो तो ये हो गया, इसमें आपको वेट के अकॉर्डिंग चलना है, जितना आपका वेट है उतना ही आपको प्रोटीन लगेगा, ठीक। फैट की अगर मैं बात करूँ, 1 से 3 ग्राम सिर्फ आपको फैट दिन भर में चाहिए, है ना। फैट में क्या क्या चीज़ें आ जाएंगी आपके? अच्छा, फैट का काम क्या है? जैसे इसका काम बिल्डिंग है, इसका काम एनर्जी, इसका काम भी क्या है, एनर्जी प्रोवाइड करना। अब इसकी एनर्जी और इसकी एनर्जी में क्या अंतर है भाई? कार्बोहाइड्रेट भी एनर्जी दे रहा है और फैट भी क्या कर रहा है, एनर्जी दे रहा है, दोनों ही एनर्जी प्रोवाइड कर रहे हैं, दोनों की एनर्जी में
इमरजेंसी में एनर्जी मतलब कि कार्बोहाइड्रेट हाइड्रेट है तो एनर्जी समाप्त हो जाती है, जिसके बाद में प्रोटीन बनता है।
देखो, फैट अगर आपने लिया है तो वो हम कहते हैं ना कि वो इजीली डाइजेस्ट नहीं होता, इसीलिए तो बीमार लोगों को तेल वगैरह की चीज़ें खाने के लिए मना कर दिया जाता है, क्योंकि उनका डाइजेस्टिव सिस्टम क्या हो गया है, वीक हो गया है। तो फैट के अंदर से एनर्जी सबसे ज़्यादा फैट में ही होती है, मतलब घी जो होता है ना, हमारे वेदों शास्त्रों में लिखा हुआ है कि घी जो होता है वो सबसे शक्तिशाली चीज़ होती है, उसके अंदर सबसे ज़्यादा ऊर्जा होती है। उसके बाद नंबर आता है मीट का, मांस का, और उसके बाद नंबर आता है दूध का, है ना। तो घी में सबसे ज़्यादा, और जनरली हम फैट के रूप में क्या खाते हैं, घी खाते हैं और तेल खाते हैं। तो तेल तो जो है, तेल में प्रोटीन बिल्कुल नहीं होगा, फैट में भी प्रोटीन जो है बहुत ही ना के बराबर होता है। अब फैट यहाँ पर दो तरीके के होते हैं, एक सेचुरेटेड होता है और एक अनसेचुरेटेड होता है, है ना, अनसेचुरेटेड और एक होता है सेचुरेटेड। तो देखो दोनों में अंतर क्या है, दोनों में अंतर यह है कि सेचुरेटेड फैट जो होगा वो क्या होता है, वो आसानी से डाइजेस्ट नहीं होता है, उसको डाइजेस्ट करने के लिए आपको बहुत शक्ति चाहिए, शरीर को ताकत लगानी पड़ेगी, मतलब कि शरीर की एनर्जी का लॉस होगा। और ये सब चीज़ें किसके अंदर आती हैं, जैसे आपका घी है, मक्खन है, है ना, ये सब कौन से फैट होते हैं, सेचुरेटेड, है ना। तो यहाँ पर आप लिख सकते हो कि घी है, बटर है, है ना, मक्खन है, ये सारी चीज़ें आपकी क्या हो जाएगी, बटर मक्खन एक ही होता है शायद, है ना, हाँ, तो हिंदी में लिख दिया मैंने। ये सब चीज़ें जो है आपकी किसके अंदर आएगी, सेचुरेटेड। अनसेचुरेटेड फैट के अंदर, ठीक है, अनसेचुरेटेड फैट के अंदर आपका ऑयल वगैरह जो है जितने भी टाइप के वो आपके आ जाएंगे। तो देखो अब फैट से भी आपको एनर्जी मिल रही है, पर फैट से एनर्जी आपको लेट मिलती है, है ना, शरीर उसको डाइजेस्ट करेगा। अब फैट के डाइजेशन का जो प्रोसेस है वो भी इन सबसे अलग होता है, क्योंकि फैट के लिए एक स्पेशल चीज़ बनती है बॉडी के अंदर, वो होती है बाइल जूस। कौन सा जूस होता है, बाइल जूस, पित्त रस। क्या कहते हैं इसको, पित्त रस, ठीक है। पित्त रस सुना होगा ना, आयुर्वेद में भी बताते हैं कि वात पित्त कफ तीन चीज होती है, है ना। तो उसी में से एक क्या होता है, पित्त। तो ये पित्त क्या करता है, ये फैट के डाइजेशन में हेल्प करता है। और फैट कैसे डाइजेस्ट करता है ये, ये यहाँ पर इमल्सीफाइंग एजेंट का काम करता है, है ना, इमल्सिफिकेशन या इमल्सीफाइंग एजेंट। वो क्या होता है, अच्छा इसको उतार लो पहले, फिर मैं उसको बताता हूँ।
जनरली फैट जैसे ही आपने खाया है ना, तो क्या होता है, सबसे पहले बाइल, एक बाइल आपका गॉल, आप बोल सकते हो कि एक थैली होती है, एक ब्लैडर होता है जिसके अंदर बाइल जूस कलेक्टेड होता है। वो बाइल जूस आता है कहाँ पर, आपके इंटेस्टाइन के अंदर। और फैट जो होता है, देखो <laughs> जैसे मान लो अगर पानी है, पानी के अंदर मैं तेल डालूंगा तो वो उसमें मिक्स होगा क्या? नहीं होगा, वो तो तैरने लगेगा, है ना, सरफेस पे आके जमा हो जाएगा। तो हमारे शरीर में भी क्या है, पानी तो है ही, खाने के साथ भी हम पानी खा रहे हैं, बॉडी के अंदर भी पानी है। तो जैसे ही मैं फैट लूंगा तो वो पानी में सॉल्यूबल होगा क्या? नहीं होगा। तो वहाँ पर वो बाइल जूस आके क्या करता है कि जैसे मान लो ये फैट की एक बड़ी बूंद है, है ना, बड़ी ड्रॉपलेट्स है, इसको वो छोटे छोटे पार्ट्स में क्या कर देता है, तोड़ देता है। मतलब कि इस तरीके से तोड़ देगा उसको, और हर आपकी जो ड्रॉपलेट है उसके चारों तरफ बाइल जाकर के जमा हो जाता है, बाइल जूस। अब ये ड्रॉपलेट्स आपस में जुड़ पाएंगे क्या? नहीं। और इसी वजह से जो है फैट इन छोटे छोटे पीस में या छोटी छोटी ड्रॉपलेट में रहेगा और इस वजह से उसका डाइजेशन क्या हो जाएगा, आसान हो जाएगा। इस प्रक्रिया को कहते हैं कि जो फैट है, है ना, फैट का हमने क्या कर दिया, इमल्सिफिकेशन कर दिया। और इमल्सिफिकेशन करने वाला एजेंट कौन है? बाइल जूस, ठीक है। इमल्सिफिकेशन और इमल्सीफायर बोला जाता है। इमल्सीफायर कौन है? बाइल जूस। बात समझ में आ गई? चलो अभी हम डिटेल में इनमें बात करेंगे। तो फैट आपको कितना चाहिए, एक से तीन ग्राम। अब विटामिन्स, ये तो बहुत ही कम अमाउंट में आपको रिक्वायरमेंट होती है। विटामिन या विटामिन इसको हम बोलते हैं, इनका काम क्या होता है, ये हमारी जो शरीर का प्रतिरक्षा तंत्र है, मतलब कि इम्यून सिस्टम है, है ना, उसको मजबूत बनाना, उसको स्ट्रांग बनाना, ठीक है। बीमारियों से बचाना, बीमारियों से बचाने का काम किसका है, विटामिन। हम देखते हैं ना कि जैसे कि मान लो वो नाखून के ऊपर अगर आपके सफ़ेद सफ़ेद निशान दिखाई दे रहे हैं, मतलब कि आपको किसी किसी चीज़ की क्या है, कमी है, है ना, विटामिन की। विटामिन कौन कौन से हैं, ए होगा, बी होगा, सी होगा, बी के अंदर बहुत सारे हैं, विटामिन डी, विटामिन के है, है ना, तो वो भी हम अलग अलग पढ़ेंगे। तो इनका काम क्या है, प्रतिरक्षा तंत्र को मजबूत करना, इम्यून सिस्टम को डेवलप करना। कौन सा सिस्टम को डेवलप करना, इम्यून सिस्टम, ठीक। तो इसका काम एनर्जी देना, इसका काम है बिल्डिंग करना, इसका काम है, इसका काम भी एनर्जी देना ही है, ठीक है। और इसका काम क्या है, इम्यून सिस्टम को डेवलप करना। बात समझ में आ गई इतनी? चलो, तो ये तो पहली चीज हो गई, इसका मीनिंग हमने बता दिया कि भोजन से ऊर्जा को प्राप्त करना ही पोषण कहलाता है, ठीक। दूसरा, इसकी जरूरत क्या है, ये सब करने की क्या जरूरत है, है ना, नीड क्या है इसकी, इसकी आवश्यकता क्या है। पहली आवश्यकता क्या हो सकती है भाई, पहली आवश्यकता तो यही है कि हमको क्या चाहिए, ऊर्जा चाहिए, है ना, एनर्जी चाहिए। और एनर्जी हमको किस लिए चाहिए, ग्रोथ के लिए चाहिए, है ना। वर्क करना है हमको दिन भर, हमारा डेवलपमेंट हमारी बॉडी में होता है, मतलब कि वृद्धि तथा विकास। हिंदी में क्या कहते हैं इसको? वृद्धि और विकास। तो इन सब चीज़ों के लिए हमको पोषण की ज़रूरत होती है। ऊर्जा प्राप्त करना है डेली रूटीन के लिए, है ना, ग्रोथ करना है। ग्रोथ का मतलब कि आप छोटे से हम बड़े हो रहे हैं, उस दौरान भी हमको पोषण चाहिए और कंटिन्यूअस चाहिए। भले ही देखो अभी जैसे मान लो एक पर्टिकुलर एज के बाद हमारी हाइट बढ़ना बंद हो जाएगी, है ना, या हमारी जो ग्रोथ है वो रुक जाएगी, पर इंटरनल ग्रोथ जो है वो तो क्या होगी, लाइफ टाइम चलती रहेगी। भाई ब्लड सेल्स लगातार नई बनती रहेंगी, है ना, फिर आपका जो दूसरी सेल्स हैं हिपेटिक सेल्स वो भी बनती रहेंगी, नॉर्मल सोमेटिक सेल्स हैं वो भी बनती रहेंगी। मतलब कि अंदर की प्रक्रियाएं क्या हो रही है, चल रही है, उन सब के लिए ऊर्जा भी चाहिए, है ना, ग्रोथ के लिए भी ऊर्जा चाहिए और डेवलपमेंट के लिए भी ऊर्जा चाहिए। वृद्धि तथा विकास दोनों ही बातों के लिए आपको क्या चाहिए, ऊर्जा। अच्छा, विकास के अंदर क्या क्या चीज़ आ जाएंगी? डेवलपमेंट के अंदर हम हमारे जो बौद्धिक विकास होता है, मतलब कि मेंटल जो एबिलिटी है आपकी, है ना, वो भी बढ़ती है समय के साथ साथ, धीरे धीरे बढ़ती है कि नहीं बढ़ती है। न्यूरॉन्स हमारे शरीर के अंदर वो क्या डिसाइड करते हैं, हमारा जो आईक्यू लेवल होता है उसको डिसाइड करते हैं। जिसके अंदर जितने ज़्यादा न्यूरॉन है वो उतना ज़्यादा इंटेलिजेंट होगा। पर न्यूरॉन का नंबर टाइम के साथ क्या होगा, धीरे धीरे छोटे जब हम रहेंगे तो न्यूरॉन्स, मान लो मेरे पास बॉडी के अंदर एक लाख न्यूरॉन है, तो जब मैं बड़ा होता जाऊंगा तो क्या न्यूरॉन का नंबर बढ़ेगा क्या? न्यूरॉन का नंबर कभी नहीं बढ़ता है, वो केवल किस में बढ़ेगा, साइज में बढ़ेगा, है ना। मतलब कि कोशिका की वृद्धि होगी, कोशिका की ग्रोथ होगी सेल की, और इस वजह से हमारा जो उनका सरफेस एरिया होता है वो बढ़ते जाता है और हमारा जो बुद्धिमत्ता का स्तर है वो भी क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। हमारा आईक्यू लेवल क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। ठीक है, तो इन दो चीज़ों के लिए हमको किसकी ज़रूरत होती है, NUTRITION की ज़रूरत होती है। इसको भी नोट कर लो जल्दी से। अब अगला है हमारे पास कंडीशन। ठीक है, कंडीशन में क्या क्या चीज़ें हैं, देखो कंडीशन में तीन कंडीशन है, मिटा दूं इसको। कंडीशन में तीन कंडीशन है हमारे पास। पहला तो है कि हम बैलेंस डाइट ले सकते हैं। क्या कर सकते हैं, बैलेंस डाइट, है ना, मतलब कि संतुलित आहार। संतुलित आहार का मतलब क्या होगा, ठीक है। दूसरा, आप अंडर अंडर NUTRITION हो, मतलब कि आप जितना जरूरी है उससे कम ले रहे हो, ठीक। और एक होती है कंडीशन आपकी मल NUTRITION, ठीक। हिंदी में बोलूं तो संतुलित आहार, इसको मैं कहूंगा अल्प पोषण। कौन सा पोषण? अल्प पोषण। और इसको मैं क्या कहूंगा, कुपोषण।
ठीक है, इसको क्या कहूँगा, कुपोषण। ठीक है, ये तीन कंडीशन है NUTRITION से जुड़ी हुई। संतुलित आहार का मतलब जो अभी चीज़ें हमने बताई वो सब उसमें होना चाहिए, प्रोटीन होना चाहिए, कार्बोहाइड्रेट होना चाहिए, फैट होना चाहिए, है ना, विटामिन होना चाहिए, और उसका अमाउंट भी जो है बैलेंस्ड होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि हमें ज़रूरत चार रोटी की है, आप छः सात खा लिए आराम से, है ना, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। मतलब कि अमाउंट भी होना चाहिए और सारे तत्वों का उसमें समावेश होना चाहिए। ठीक, अंडर NUTRITION का मतलब क्या होता है? इसका मतलब है कि आपके शरीर के अंदर, है ना, कोई ना कोई आपके एलिमेंट जो है, मतलब जो आपका पोषक तत्व है उसकी क्या है, कमी है। मतलब कि पोषक तत्वों की कमी, पोषक तत्वों की कमी, डिफिशियंसी ऑफ न्यूट्रिएंट्स, है ना, इंग्लिश में क्या बोलेंगे इसे, डिफिशियंसी ऑफ न्यूट्रिएंट्स, पोषक तत्वों की कमी। अब ऐसा नहीं है कि सारे के सारे ही गायब हो गए, है ना, हो सकता है आप प्रोटीन कम ले रहे हो, है ना, हो सकता है जैसे कि मान लो आपने कोई अच्छा खासा वर्क कर लिया, फिजिकल वर्क ज़्यादा कर लिया किसी दिन, तो आपके हाथ पैर दर्द होने लगते हैं, होते हैं कि नहीं होते हैं? तो वो सब किस वजह से होता है, क्योंकि हमारे पास जो हमारी डेली डाइट है उसके अंदर प्रोटीन उतना नहीं है, है ना। जो प्रोटीन ज़्यादा लेगा उसकी मसल जल्दी रिपेयर हो जाएंगी और उसका जो पेन है वो आसानी से क्या हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। तो इसके अंदर पोषक तत्वों की कमी हो रही है, मतलब कुछ ना कुछ कमी है, या तो विटामिन ए की कमी हो गई, के की कमी हो गई, या प्रोटीन की कमी हो गई। सारा कुछ कम नहीं होगा, उसमें से क्या होगा, एक दो चीज़ें क्या हो जाएंगी, कम हो जाएंगी, तो उसको हम कहेंगे अल्पपोषण। कुपोषण के अंदर क्या बोल सकता हूं मैं, ठीक है, इसके अंदर जो मैक्सिमम है आपका, मैक्सिमम डिफिशियंसी बोल सकता हूं, मतलब कि अधिकतम, अधिकतम तत्वों की कमी, अधिकतम तत्वों की कमी, है ना। मतलब कि भोजन से मान लो मुझे दस चीज़ें मिल रही है, तो मुझे आठ, कुपोषण वाली स्थिति में मुझे आठ नहीं मिल पा रही है, सिर्फ दो ही मिल रही है। ठीक है, बात समझ में आ गई। जैसे मुझे प्रोटीन मिल रहा है, कार्बोहाइड्रेट मिल रहा है, विटामिन बहुत सारे मिल रहे हैं, पर कुपोषण जब मैं शिकार हो गया कुपोषण का, है ना, मतलब मल NUTRITION का, तो उसके अंदर क्या होगा कि मैक्सिमम जो नाइन्टी परसेंट जो मेरा NUTRITION है वो मुझे क्या हो रहा है, नहीं मिल पा रहा। अब ऐसा कहाँ पर होता है भाई, जैसे कि हम देखते हैं ना कि साउथ अफ्रीका की जो हमारी जो कंट्री है साउथ अफ्रीका, वो बहुत गरीब देश है, वहाँ पर बहुत सारे, तो वहाँ के बच्चों को, वहाँ के लोगों को प्रॉपर खाना नहीं मिल पाता है, है ना। या रोटी मिल रही है तो कभी आ, उनको जो है सब्जी नहीं मिल पाएगी, सब्जी मिल गई तो रोटी नहीं मिलेगी। मतलब कहने का कि एक चीज़ कोई भी मिल रही है, दूसरा अवेलेबल नहीं है। मीट मिल रहा है तो मीट ही खाए जा रहे हैं, वो मीट में क्या होता है, मीट में प्रोटीन है, है ना, दूसरी चीज़ें मिल पा रही हैं क्या, नहीं मिल पा रही है। ऐसी कई सारी स्टोरीज होती है कि जैसे देखो कि एक आपका देखोगे तो एक मिसिंग की स्टोरी है, मतलब एक व्यक्ति जंगल में गुम गया, वो अमेरिका कहीं का था, तो उसने क्या किया, जंगल में उसको खरगोश वहाँ पर बहुत ज़्यादा थे, तो वो महीने दो महीने वहाँ गुमा रहा, तो वो उसी खरगोशों को क्या करता था, खाता रहता था मार के, है ना। दूसरी चीज़ उसने कुछ भी नहीं खाई, तो जब वो मिला लोगों को वापस तो भी उसकी क्या हो गई, थोड़े दिन बाद मृत्यु हो गई, क्योंकि उसके अंदर दूसरे जो न्यूट्रिएंट्स थे उनकी क्या हो चुकी थी, कमी हो चुकी थी। वो एक ही एक तरह की चीज़ें खा रहा था। इसीलिए हमको कहा जाता है कि हमें सब कुछ क्या करना चाहिए, बैलेंस लेके चलना चाहिए। कोई भी चीज़ ज़्यादा नहीं खाओ, एक ही प्रकार का भोजन हमें हमेशा नहीं करना चाहिए। भोजन में भी आपकी जो डाइट है उसमें भी क्या करते रहना चाहिए, चेंजेस करते रहना चाहिए। भोजन का डाइट का टाइम हमेशा फिक्स रहना चाहिए, पर उसमें जो आप मटेरियल यूज़ कर रहे हो वो कैसा होना चाहिए, हमेशा बदलते रहना चाहिए, रोटेट आपको करते रहना चाहिए। उससे क्या होगा, उससे देखो एक ही एक तरीका भोजन खाने से हम क्या होते हैं, बोर हो जाते हैं। बोर होने का मतलब क्या हुआ कि आपके जो हार्मोन, जो आपके एंजाइम्स है डाइजेस्टिव, वो प्रॉपर सिक्रीट नहीं हो रहे हैं। हम बोलते हैं ना कि खाने को देख के मुंह में पानी आना, है ना, ऐसी कंडीशन होनी चाहिए, तभी आपका डाइजेशन क्या होगा, प्रॉपर होगा। सलाइवा जो है, है ना, जिसको हम कह रहे हैं ना मुंह में पानी आना, ये भी क्या है, एक एंजाइम है। और हमारे फूड का डाइजेशन यहीं से शुरू हो जाता है, मुंह के अंदर से ही। और सबसे पहले कौन डाइजेस्ट होता है, कार्बोहाइड्रेट, है ना। जैसे ही आपने खाना मुंह में चबाना शुरू किया तो कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन क्या हो गया है, शुरू हो गया है, ठीक है। तो कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन मुंह से ही शुरू हो जाता है, और जितनी ज़्यादा आपके मुंह में पानी आएगा उतना ही आपका जो उसमें लार मिक्स होगा, है ना, और जितना ज़्यादा उसमें वो मिक्स होगा उस आपका डाइजेशन उतना ही अच्छा होगा, ठीक है। तो ये तीन कंडीशन हो गई, फटाफट इनको भी उतार लो, फिर आगे चले, ठीक है। चलो, तो अब देखो <clears throat> डब्ल्यू एच ओ का नाम सबने सुना है, World Health Organization. W H O ने एक डाइट चार्ट हम उसको बोल सकते हैं कि एक पर्सन को एक दिन में कितनी कैलोरी लेनी चाहिए, है ना, डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग। आप चाहे जितनी भी ले सकते हो, पर मिनिमम आपको उतनी चाहिए, ठीक है। उससे क्या होगा, आ, आ, उस, उसमें मेल और फीमेल दोनों के लिए जो है उन्होंने एक लिमिट बना रखी है, ठीक है। डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग अगर आप जो है लाइट वर्क करते हो, ठीक है, लाइट वर्क मतलब कि हल्का फुल्का कार्य है आपका, हल्का कार्य है। हल्का कार्य का मतलब जैसे हम स्टूडेंट हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, घर पे जा रहे हैं, खाना खा रहे हैं, सुबह उठ रहे हैं और अब बस इतना ही काम करते हैं, तो उसको हम क्या कहेंगे, लाइट वर्क। तो लाइट वर्क अगर कोई कर रहा है और वो मेल है, है ना, तो उसको कितनी कैलोरीज चाहिए दिन भर में, 2000 कैलोरीज। कितनी कैलोरी चाहिए, 2000, ठीक। और अगर वो फीमेल है, है ना, फीमेल है तो उसको कम से कम 2100 मतलब 2100 कैलोरी चाहिए। कितनी कैलोरी चाहिए, 2100 कैलोरी, ठीक। अब यहाँ पर आपको दिखेगा कि फीमेल में क्या लग रही है, कैलोरी ज़्यादा लग रही है। अगली स्टेप देखो, लाइट वर्क के बाद अगर मैंने कहा कि 8 आवर का वर्क है आपका, है ना, मतलब कि एक आठ घंटे का जो प्रॉपर काम होता है ऑफिस वर्क, है ना, सुबह दस से लेकर के शाम के पाँच छः बजे तक का, है ना, उसके लिए यहाँ पर डब्ल्यू एच ओ ने कहा है कि आपको कम से कम कितनी कैलोरी चाहिए, तीन हज़ार के आसपास कैलोरी चाहिए, ठीक है, मेल के लिए, और फीमेल के लिए जो पच्चीस सौ के आसपास कैलोरी चाहिए, ठीक। अगला जो है हैवी वर्क, है ना, <clears throat> हैवी वर्क का मतलब कि आप फिजिकल वर्क बहुत ज़्यादा करते हो, तो उस कंडीशन में आपको पैंतीस सौ से चार हज़ार के बीच में आपको कैलोरी चाहिए, और यहाँ पर जो है तीन हज़ार के आसपास आपको कैलोरी की रिक्वायरमेंट होगी, ठीक है। फीमेल में कैलोरीज की रिक्वायरमेंट कम हो रही है क्योंकि उनका जो बायोलॉजिकल स्ट्रक्चर है वो मेल से डिफरेंट होता है, है ना, साइज़ में, शेप में, सभी जगहों पर। हम सबको पता है कि जो मेल होता है जनरली वो फिजिकल वर्क आसानी से कर सकते हैं, है ना। फीमेल में आ, उसके कंपैरिजन में फिजिकल वर्क की कैपेसिटी जो है थोड़ी सी कम होती है, तो उनकी एनर्जी की रिक्वायरमेंट भी क्या होती है, कम होती है। पर आप देखोगे कि पहले वाले में उनको एनर्जी ज़्यादा क्यों लग रही है, बताओ जरा, जब दोनों सेम वर्क कर रहे हैं, है ना, कि सिटिंग, जैसे दो स्टूडेंट है, एक सेम एज के, है ना, एक लड़का है और एक लड़की है, तो लड़के को दो हज़ार कैलोरी लग रही है और लड़की को कितनी लग रही है, इक्कीस सौ। क्यों? क्योंकि उसका एक रीज़न है, हाँ नहीं, उसका रीज़न है कि जो गर्ल्स होती है उनको आ, मतलब अगर जैसे मान लो सिंपल वर्क है तो वो टॉकेटिव ज़्यादा होती है, किसके कंपैरिजन में, लड़कों के कंपैरिजन, बॉयज़ के, मतलब बातें ज़्यादा करती हैं गर्ल्स, ठीक है, ऐसा वैज्ञानिकों की रिसर्च बता रही है, है ना। क्या बता रही है कि लड़कियां बातें करने में भी एनर्जी लगेगी भाई, है ना, आप उसमें भी बिना एनर्जी के तो कोई काम होगा नहीं। तो अगर सामान्य आप अगर कार्य कर रहे हो उसमें जो महिलाएं होती हैं वो ज़्यादा बातचीत करती हैं, जिसकी वजह से उनमें सौ कैलोरी एनर्जी क्या हो रही है, ज़्यादा लग रही है। बाकी के जो काम है इसमें जो है मेल में ज़्यादा एनर्जी है और फीमेल में क्या है, कम एनर्जी, ठीक है भाई। तो ये एक चार्ट हो गया कैलोरी से रिगार्डिंग। प्रोटीन का तो मैंने आपको बता ही दिया है, प्रोटीन तो कितना चाहिए आपको, वेट के अकॉर्डिंग चाहिए, है ना, जितना आपका वेट है उतने ग्राम आपको प्रोटीन लगभग या नाइन्टी परसेंट तो लगभग चाहिए ही चाहिए, है ना, उतना प्रोटीन आपको रोज चाहिए। और वो कहाँ से मिल सकता है प्रोटीन, दालों से मिलता है अगर आप वेजिटेरियन हो, है ना। अंकुरित आप जो दाने होते हैं जैसे मूंग, चना वगैरह, उसको आप खा सकते हो, ठीक है। उसके अलावा अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो एग्स खा सकते हो, मीट खा सकते हो, उसमें भी प्रोटीन होता है, ठीक है। ये सब चीज़ें प्रोटीन का सोर्स होती है। दूध में बहुत अच्छा प्रोटीन होता है, पनीर में बहुत अच्छा प्रोटीन होता है, है ना। ये सब चीज़ें जो है डेयरी प्रोडक्ट, उसमें प्रोटीन और फैट की अच्छी अमाउंट होती है। तो इसको जल्दी से नोट कर लो। फिर आगे चले हम मेथड ऑफ न्यूट्रिशन, पोषण की विधियाँ, मेथड ऑफ न्यूट्रिशन, ठीक है, पोषण की विधि।
पोषण की विधि। आप विधि का मतलब यहाँ पर यह है कि आ, किस तरीके का उसमें जो है NUTRITION पाया जाता है। जैसे कि इसको अगर मैं ब्रॉडली क्लासीफाई करूं तो ये दो पार्ट्स में डिवाइड होगा, है ना। वर्गीकृत करूं तो दो भागों में होगा। पहला होगा है ऑटोट्रॉप्स, क्या होते हैं भाई? ऑटोट्रॉप्स। और दूसरे क्या होंगे? हेटेरोट्रॉप्स, ठीक है। दूसरे क्या होंगे? हेटेरोट्रॉप्स। ऑटोट्रॉप्स और हेटेरोट्रॉप्स मतलब कि विषमपोषी, हिंदी में क्या कहूंगा? विषमपोषी, और इंग्लिश में, हिंदी में इसको क्या कहूंगा मैं? स्वयंपोषी। इनका क्या मतलब होता है बताओ जरा, ये तो बहुत सिंपल चीज है।
सर विषमपोषी जो मतलब किसी दूसरे मतलब जीव पर निर्भर होते हैं मतलब अपने पोषण के लिए और स्वयंपोषी जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं।
हाँ ठीक है, ऑटोट्रॉप्स का मतलब होता है ऐसे एनिमल्स या ऐसे प्लांट, जनरली इसमें प्लांट ही आएंगे सारे, है ना, जो क्या कर रहे हैं, अपना भोजन खुद बना रहा है। अब आप ये नहीं कहोगे कि भाई सर हम तो हमारा खाना खुद ही बनाते हैं, घर पे खाना बनाते हैं हम, है ना, वो खाना बनाना उसको नहीं कहेंगे। जो आप गेहूं रोटी जो ला रहे हो वो तो नहीं बना रहे ना हम घर पे, वो तो खेतों में उग रही है, प्लांट है वो तो। तो यहाँ पर ऑटोट्रॉप्स का मतलब जो अपना भोजन क्या करते हैं, खुद ही प्रिपेयर करते हैं। इसके अंदर क्या क्या चीज़ें आ जाएंगी? प्लांट्स जनरली सारे जितने भी हैं वो सारे प्लांट्स इसके अंदर आ जाएंगे, ठीक है। तो इन्हीं प्लांट्स को हम क्या कहते हैं? प्रोड्यूसर, उत्पादक कहते हैं कि नहीं कहते हैं? प्लांट क्या होते हैं? सारे प्रोड्यूसर होते हैं, तो प्रोड्यूसर भी इनको कह सकते हैं, मतलब कि उत्पादक। तो ये प्लांट अपना भोजन कैसे बनाते हैं भाई?
फोटोसिंथेसिस।
फोटोसिंथेसिस। किसके थ्रू? प्रकाश संश्लेषण के द्वारा, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा, फोटोसिंथेसिस के द्वारा। क्या होती है फोटोसिंथेसिस?
सर सीधे पौधे भोजन बनाते हैं।
देखो फोटोसिंथेसिस एक ऐसा फिनोमिना है या एक ऐसी रिएक्शन है जिसमें सनलाइट है ना, पहली चीज, क्लोरोफिल दूसरी चीज, वाटर तीसरा सब्सटेंस है ना, और कार्बन डाइऑक्साइड है ना, ये सब चीज़ें मिलके क्या बना रही है? ग्लूकोज का फॉर्मेशन कर रही है। किसका फॉर्मेशन कर रही है? ग्लूकोज का। ग्लूकोज क्या है? भोजन, मतलब कि भाई जो भी हम खा रहे हैं अंदर जाकर क्या बनता है? ग्लूकोज ही बनता है, तो शुगर बनता है, उसी को शुगर भी कहते हैं। तो स्टार्च या ग्लूकोज आप जो भी उसको कहना चाहें, ग्लूकोज उसका थोड़ा सिंपल फॉर्म हो जाएगा, स्टार्च थोड़ा उसका सा बायोमोलिकुलर होता है, ठीक है। तो इस तरीके से पौधे क्या कर रहे हैं? अपना भोजन खुद ही बना रहे हैं। और ये कहाँ पर बनता है? उनकी लीव्स में, उनकी पत्तियों में। पत्तियाँ हरी होती है, हरी पत्तियों पर जब सूरज का प्रकाश पड़ता है, क्लोरोफिल की उपस्थिति के कारण ही वो हरी होती है, और इसी वजह से उसमें क्या बनना शुरू हो जाता है? शुगर बनना, मतलब कि ग्लूकोज का जो है आपका शुरू हो जाता है। फिर वो सारे प्लांट्स में क्या हो जाता है? डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। इस तरीके से पौधे क्या कर रहे हैं? ना केवल अपने लिए, सभी के लिए भोजन बना रहे हैं, ठीक है। आप जैसे कि मैंने कहा कि भाई मान लो कोई हर्बीवोरस एनिमल है, हर्बीवोरस मतलब कि मांसाहारी है, तो वो तो मीट खाता है, पर वो जिसको खा रहा है वो तो किसको खाता है? वो तो पौधों को ही खाता है ना। फूड चेन हमने पढ़ी है कि शेर ने हिरण को खाया, पर हिरण क्या खाता है? हिरण तो घास ही खाता है, पत्ती खाता है, है ना। मतलब कि डायरेक्ट बोलो या इनडायरेक्ट बोलो, सभी चीजें किस पर डिपेंड है? प्लांट के ऊपर, ऑटोट्रॉप्स के ऊपर, ठीक है भाई।
सर जब मतलब पत्तियां वगैरह झड़ जाती है तब मतलब पौधे भोजन कैसे बनाते हैं?
कौन? ये तो उनका भी स्टोरेज होता है ना भाई, सभी पौधों की सभी, हाँ नहीं पतझड़ में झड़ती है वो, कुछ पौधों की झड़ती है।
तो सारी झड़ जाती है।
जैसे कि हमने पढ़ा, पढ़ा था ना उसमें पर्णपाती वन, जो अपनी पत्तियां क्या कर देते हैं, गिरा देते हैं।
यस सर।
तो उस कंडीशन में क्या होता है, सबके पास अपना स्टोरेज होता है। स्टोरेज समझते हो कि जैसे हमारी, हम उपास रखते हैं किसी दिन, है ना, फास्ट अगर है तो उस दिन क्या हमारा फंक्शन नहीं होगा क्या बॉडी का? सब होगा, है ना। तो वहाँ पर भी क्या होता है, स्टोरेज होता है, और वो एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए अपनी पत्तियाँ जो है गिराते हैं, उसके बाद जो है उनमें पत्तियाँ क्या हो जाती हैं, वापस आ जाती हैं, और उनका जो साइकिल है वो वापस शुरू हो जाता है। ठीक है, तो स्टोरेज सभी के अंदर है। तो ये चीज़ हो गई। अब विषमपोषी में क्या क्या चीज़ें होंगी हमारे पास, हेटेरोट्रॉफ्स,
सारे एनिमल्स आ जाएंगे इसमें।
इसके अंदर सारे एनिमल्स आ जाएंगे। ठीक है, <clears throat> इसमें सबसे पहले अगर मैं लिखना चाहूं तो मैं लिख सकता हूं, पहला मैं लिखूंगा मृतोपजीवी। कौन से जीवी? मृतोपजीवी। आगे आएंगे परजीवी, है ना, पैरासिटिक। इसके बाद में मैं लिखूंगा, <clears throat> ठीक है, पहले इन दोनों को देख लेते हैं, चलो, है ना, मृतोपजीवी और दूसरा कौन सा है, परजीवी। मृतोपजीवी मतलब कि <clears throat> स्पेरोफाइट्स, क्या बोला जाता है इसको इंग्लिश में, स्पेरोफाइट्स, ठीक है, स्पेरोफाइट, स्पोरोफाइट्स, मृतोपजीवी।
जो मरे हुए मतलब
इसका मतलब कि जो सड़ी गली चीज़ों से, है ना, जो डिकम्पोज हो रही है उनके ऊपर उगाते हैं। जैसे हम देखते हैं ना कि फफूंदी लग जाती है, है ना, जैसे कि नहीं बैक्टीरिया नहीं, जैसे कि आपका जो होता है ना फफूंद, जो मशरूम होता है जो कहीं पर भी उगाता है, है ना, जिसको हम वो छतरी जैसा होता है, है ना, तो वो क्या होता है, वो एक मृतोपजीवी होता है। मतलब कि जो चीज़ें ऑलरेडी, जो ऑर्गेनिक सब्सटेंस डिकम्पोज हो रहे हैं उन्हीं से वो अपना क्या करता है, न्यूट्रिशन निकाल लेता है, अपना भोजन जो है वो कर लेता है। ठीक है, तो ये दूसरों पर डिपेंड है, तो आएगा तो किसके अंदर, हेटेरोट्रॉफ्स के अंदर ही आएगा। ठीक है, फिर अगला है परजीवी। परजीवी क्या होते हैं भाई, <clears throat> पैरासिटिक क्या होते हैं,
दूसरे होस्ट पे डिपेंड दूसरे जीवों को
डिपेंड तो सारे ही दूसरों पे ही कर रहे हैं। हेटेरोट्रॉफ्स का तो मतलब ही है। अंतर क्या हुआ, अंतर ये हुआ कि ये मरे हुए से निकाल रहा है एनर्जी, है ना, जो डेड हो चुका है, और ये किससे निकाल रहा है, लिविंग ऑर्गेनिज्म से, है ना, किससे निकाल रहा है, लिविंग ऑर्गेनिज्म से। लिविंग ऑर्गेनिज्म ये क्या कर रहा है, एनर्जी को निकाल रहा है। मतलब कि यहाँ पर होस्ट, होस्ट और गेस्ट वाला सिस्टम रहेगा। जैसे कि आपका आ, हम कह सकते हैं कि एक इसका सबसे अच्छा एग्जांपल क्या है, वायरस, अमरबेल है, है ना, वो प्लांट में आ जाएगी।
हमें हमारे
वायरस, वायरस जैसे ही हमारी बॉडी के अंदर जाता है तो हमें कोई वो जान से तो नहीं मार देता जाते से ही, है ना, वो क्या करता है, अपनी ग्रोथ करता है, और अपनी ग्रोथ कर रहा है मतलब कि वो अपने लिए जितनी भी ज़रूरी चीज़ें उसकी नीड की रिक्वायरमेंट जो भी उसकी, वो कहाँ से फुलफिल हो रही है, हमारी बॉडी से पूरी हो रही है। तो वो किसके अंदर आ जाएगा, पैरासिटिक के अंदर, है ना, परजीवी के अंदर। परजीवी, पर मतलब दूसरा, दूसरों पर जीवित रहने वाला, है ना, और वो दूसरा जो है उसको वो ख़त्म नहीं करेगा, पूरी तरह मारेगा नहीं, है ना। जैसे कि पौधों के ऊपर अमर बेल लगती है, अमर बेल देखा है कभी किसी ने? किसी पौधे के ऊपर पीली कलर की पूरी बेल जो है वो छा जाती है, है ना। तो उससे क्या होता है कि उससे प्लांट धीरे धीरे मरता है, मतलब एकदम से वो डेड नहीं होगा, धीरे धीरे सूखेगा। मान लो ये मेरा एक कोई पेड़ है, इसके ऊपर इस तरीके से पीली पीली जो अमर बेल, वो उसको अमर बेल इसीलिए कहा जाता है क्योंकि वो कभी मरती नहीं है, वो दूसरों पर डिपेंड है। एक प्लांट खत्म हुआ, दूसरे प्लांट के ऊपर वो ग्रो करने लगेगी, और वो क्या करती है, पौधों से अपना जो है भाई खाना तो पौधा बना रहा है और वो सारा क्या कर रही है, वो खुद खा रही है, और इसकी वजह से उसकी ग्रोथ होती जाती है और पौधा जो है वो धीरे धीरे क्या हो जाता है, मरने लगता है। ठीक है, तो ये दो चीज़ हो गई, इसको जल्दी से नोट करो, फिर अगला चलते हैं। अच्छा देखो, इसमें मैं एक और यहीं पर ऐड कर देता हूं, होलोजोइक। होलोजोइक है ना, होलोजोइक में तीन चार चीजें आएंगी मेरे पास, है ना। होलोजोइक में आएगा मेरे पास शाकाहारी, शाकाहारी को हम क्या कहते हैं, हर्बीवोरस। ठीक, दूसरा आएगा मेरे पास मांसाहारी, मांसाहारी को मैं क्या कहूंगा, कार्निवोरस। और फिर तीसरा क्या आएगा, सर्वाहारी, है ना, सर्वाहारी मतलब ओमनीवोरस। और एक और होता है डिकम्पोजर्स, जिसको हम बोलते हैं, ठीक है, हिंदी में इसको क्या बोलेंगे, डिकम्पोजर्स को अपघटक, है ना, क्या बोलेंगे, अपघटक, डिकम्पोजर। तो ये हो गया ओमनीवोरस और ये हो गया डिकम्पोजर। अब देखो जरा मुझे बताओ कि शाकाहारी किस पर निर्भर है, पौधों पर, है ना। तो ये ये दोनों चीजें भी तो इसी पर डिपेंड हो रही कि नहीं हो रही है, पर इन दोनों में और इनमें क्या अंतर है ये बताओ जरा।
सर वो लिविंग ऑर्गेनिज्म पे डिपेंड है।
तो लिविंग तो ये भी है दोनों, अच्छा इसको छोड़ दो भले, ये भी तो लिविंग पर ही डिपेंड है, ये भी लिविंग पर डिपेंड है, है ना। इनमें सबसे बेसिक डिफरेंस क्या है कि इनमें डाइजेशन नहीं होता है। ये जो परजीवी है या मृतोपजीवी है, इसके अंदर डाइजेशन नहीं होता। ये क्या करता है, ये जो उसका ऑलरेडी डाइजेस्टेड फूड है उसी को क्या कर लेता है, एब्जॉर्ब कर लेता है। बात समझ में आई? इन दोनों में पाचन की क्रिया नहीं होती है, है ना, मतलब कि पाचन नहीं होता है, डाइजेशन एब्सेंस है। डाइजेशन क्या है मेरा, एब्सेंस। और इसके अंदर क्या होगा, बराबर क्या होगा, पाचन होगा। भाई शाकाहारी है वो भी खाना खाएगा, उसको डाइजेस्ट करेगा और फिर जाकर के उसको एनर्जी मिलेगी। मांसाहारी भी वही काम करेगा, सर्वाहारी भी वही काम करेगा और आपके डिकम्पोजर्स हैं वो भी वही काम करेंगे। ठीक है, बात समझ में आ गई। बेसिक डिफरेंस क्या हुआ? बेसिक डिफरेंस, इनमें डाइजेशन नहीं होता है, ये ऑलरेडी डाइजेस्टेड फूड को क्या कर लेते हैं, ये अपने अंदर जो है उसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं। और यहाँ पर, यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ पर प्रॉपर डाइजेशन होगा और उसके बाद ही उनको एनर्जी वहाँ से मिलेगी। तो बात समझ में आ गई। तो ये मेथड्स हो गई। मेथड्स कितने टाइप्स की हो गई हमारे पास? दो टाइप्स की हैं, एक ऑटोट्रॉप्स और एक हेटेरोट्रॉप्स। हेटेरोट्रॉप्स में चार चीज़ें हो गई, तीन चीज़ें हो गई, है ना, और इसमें होलोजोइक जो है इसके अंदर चार चीज़ें हो गई। बात समझ में आ गई। अगले है पोषक तत्व, न्यूट्रिएंट्स।
पोषक तत्व न्यूट्रिएंट्स। अच्छा देखो, जो आपके हर्बीवोरस एनिमल्स है, मतलब कि शाकाहारी जितने भी है, उनमें जो डाइजेशन होता है वो ज़्यादातर क्या चीज़ें खाते हैं, पेड़ पौधे, घास पत्ते, है ना। इनमें क्या होता है, जो मैक्सिमम अमाउंट में पाए जाने वाला केमिकल कंपाउंड है वो क्या होता है, सेल्यूलोज। कौन सा कंपाउंड होता है, सेल्यूलोज। तो ये सेल्यूलोज को डाइजेस्ट करने के लिए इनका डाइजेस्टिव सिस्टम पूरा इवॉल्व रहता है, मतलब कि विकसित होता है, ठीक है। हमारे अंदर जो है सेल्यूलोज का डाइजेशन हो सकता है क्या, नहीं हो सकता है, ठीक है। हमारे अंदर पहले जब हम लोग जंगलों में रहते थे उस समय में हम लोग भी यही सारी चीज़ें खाते थे, तो वहाँ पर जो है डाइजेशन हो जाता था, क्योंकि अपेंडिक्स नाम का एक ऑर्गन होता है हमारी बॉडी में, वो पहले काम करता था और अब वो काम नहीं करता है, क्योंकि अब हमने हमारे खाने पीने की जो भी मेथड्स है वो सारी क्या हो चुकी, चेंज हो चुकी है, है ना। तो इस वजह से वो भी क्या हो गया है, एक फॉसिल ऑर्गन बन के रह गया है, एक अवशेषी अंग बन करके रह गया है, ठीक है। तो अब दोनों के डाइजेस्टिव सिस्टम भी हम पढ़ेंगे, है ना, पर अभी फिलहाल में अगली हेडिंग डालो आप <clears throat> न्यूट्रिएंट्स, मतलब कि पोषक तत्व, ठीक है भाई। पोषक तत्व का मतलब क्या हुआ, इसमें दो चीज़ है हमारे पास। पहला मीनिंग, क्या मीनिंग है मेरे पास, उसका अर्थ क्या है, और दूसरा है उसका क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन मतलब कि वर्गीकरण। तो देखो जरा अर्थ, मीनिंग, मीनिंग क्या कर सकता हूं मैं, क्या बोल सकता हूं, पोषक तत्व मतलब क्या होता है। पोषक तत्व मतलब ऐसे कंपाउंड्स जो कि हमको क्या कर रहे हैं, हमारी एनर्जी से रिलेटेड रिक्वायरमेंट को क्या कर रहे हैं, फुलफिल कर रहे हैं। मतलब कि ऐसे यौगिक जो कि हमारे ऊर्जा की ज़रूरतों को क्या कर रहे हैं, पूरा कर रहे हैं, उसको हम क्या कहेंगे, पोषक तत्व कहेंगे, है ना। न्यूट्रिएंट का मतलब क्या होता है भाई, पोषक तत्व। अब पोषक तत्व को दो भागों में बांटा जाता है, ठीक है। पहला तो बेस्ड ऑन यूज, है ना, मतलब यूजेस, उसके उपयोग के आधार पर, उसके उपयोग के आधार पर उसका उपयोग क्या हो रहा है उस प्रकार से उसको बांटेंगे, ठीक है। अगला होगा बेस्ड ऑन केमिकल कंपोजिशन, ठीक है। क्या होगा, based on, based on chemical composition, मतलब रासायनिक संगठन के आधार पर, ठीक है भाई। तो मीनिंग इसका समझ में आ गया कि पोषण की क्रिया के दौरान, है ना, जो न्यूट्रिशन था उस फिनोमिना के ड्यूरेशन में जो भी चीज़ आपने एब्जॉर्ब करी, देखो होता क्या है कि जैसे ही हमने खाना खाया तो जैसे मान लो ये हमारी इसोफेगस है, ये हमारा डाइजे आपका जो है स्टमक है, है ना, आमाशय है, और उसके बाद ये आपकी आपकी जो है आंतें इंटेस्टाइन हो गई, एक स्मॉल होती है और एक क्या होती है, लार्ज होती है, है ना। तो मुझे ये बताओ पहले कि अगर मैं कहूँ कि डाइजेशन मुझे करना है तो उसके कितने प्रोसेस हो गए। सबसे पहले तो मुझे खाना खाना पड़ेगा, है ना। उसके बाद जो है दूसरे नंबर पर जो है उसका जो है डाइजेशन होगा, तीसरे नंबर पर क्या होगा, एब्जॉर्प्शन होगा। क्या होगा, एब्जॉर्प्शन। और एब्जॉर्प्शन होने के बाद फिर जो है मुझे उससे क्या मिलेगी, एनर्जी मिलेगी। तो एब्जॉर्प्शन कहाँ पर होता है, एब्जॉर्प्शन हाँ यहाँ पर होता है। कहाँ पर, छोटी आंत के अंदर, ठीक है। डाइजेशन यहाँ देखो, अभी मैं आपको पूरा ये भी पढ़ाऊंगा। तो यहाँ पर आपकी जो स्मॉल वाली जो आपकी आंतें हैं उसके अंदर क्या है, तीन चार पार्ट होते हैं, मतलब तीन चार नहीं कहूँगा, तीन ही होते हैं, है ना, तीन पार्ट होते हैं। उसमें से डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर छोटी आंतों के अंदर तीन पार्ट होते हैं, है ना। उसमें से दो में तो डाइजेशन होता है, तीसरे में क्या होता है, अवशोषण होता है, मतलब कि एब्जॉर्प्शन होता है, ठीक है। तो वहीं पर जाकर के हमको जो भी ग्लूकोज बना है, है ना, जो भी आपको अच्छी चीज़ें खाने से मिली है वो क्या कहाँ चली जाती है, सीधी ब्लड में चली जाती है। हमको कहा जाता है ना कि भाई खाने के तुरंत बाद हमें कोई फिजिकल वर्क नहीं करना चाहिए, मेहनत का काम नहीं करना चाहिए। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो खाना आपने डाइजेस्ट हो रहा है तो एब्जॉर्ब होने के लिए हमारा जो ब्लड है वो डाइजेशन में भी हेल्प करता है। ब्लड की जो हीट होती, गर्मी होती, उसी की वजह से क्या होता है, आपका खाना पचता है और वो आंतों के चारों तरफ जमा होना शुरू हो जाता है ब्लड, है ना। और इसी वजह से अगर आप दूसरे फंक्शन करोगे तो ब्लड को वहाँ जाना पड़ेगा ऑक्सीजन सप्लाई करने के लिए, है ना। इसी वजह से जो है फिर आपका फूड का डाइजेशन जो है वो क्या होगा, नहीं हो पाएगा। तो इसी वजह से ये कहा जाता है। तो यहाँ पर जाकर के जो मीनिंग है हमारा, मीनिंग का मतलब पोषक तत्व, वो सब कहाँ पर मिलेंगे आपको, छोटी आंत के अंदर, और सीधे कहाँ चले जाएंगे, खून में डाल दिए जाते हैं, ठीक। उसके बाद मैंने कहा क्लासिफिकेशन, इन तत्वों को दो प्रकार से हम वर्गीकृत करेंगे उपयोग के आधार पर, है ना। जैसे कि कौन सा पोषक तत्व है, न्यूट्रिएंट्स है, उसका यूज़ क्या है, उसके बेसिस पर हम उसको क्या करेंगे, क्लासीफाई करेंगे। फिर अगला है केमिकल कंपोजिशन। भाई कोई आ, मेरे पास अगर प्रोटीन है, प्रोटीन के अंदर अमीनो एसिड है, क्या है, अमीनो एसिड है। अमीनो एसिड के अंदर मैं कहूँ तो एक ये वाला ग्रुप होता है, एक अमाइन ग्रुप होता है, ये दो चीज़ें होती है, ठीक। अगर कार्बोहाइड्रेट की बात करूंगा तो ग्लूकोज के अंदर एल्डिहाइड है, फ्रक्टोज के अंदर जो है कीटोन है, है ना। इस तरीके से अलग-अलग जो आपका पोषक तत्व है उनमें अलग-अलग केमिकल्स कंपोजिशंस हम अलग-अलग ग्रुप्स पढ़ेंगे, तो उसके बेसिस पर भी हम उसको क्या करेंगे, क्लासीफाई करेंगे। बात समझ में आ गई? तो इसको नोट कर लो, इसके आगे का फिर हम कल पढ़ेंगे।